नमस्कार जोहार दोस्तों मैं योगेश कुमार आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल अपना क्लासरूम में स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम लोग डाक्टर बियन ओधार द्वारा लिखित निवन्द खोर्था साहित का निवन्द अगर आप लोग देखेंगे तो यह जो पुस्तक है मेरे हाथ में इस पुस्तक में जिसका नाम है खोर्था साहितिक निवन्द और हमारा सिलेवस में भी है खोर्था साहितिक निवन्द नाम से उसमें दो निवन्द आप लोगों को पढ़ना है एक निवन्द है जेकरा नाम है भाई बहिन के सुब्र प्यार के परतिक परव करम उसी में से इस निवन्द का जो मूल भाव है उसको पहले समझ लेते हैं और फिर हम लोग लाइन बाइन कम्प्लीटली इसको पढ़ेंगे दोस्तों मेरा सोभाई के है कि जिस सिच्छक के छत्रशाया में मैंने खोर्था सीखा है और पढ़ा है उन्ही के लिखित निवन्द का आज में आपके सामने रखने जा रहा हूँ मैंने खोर्था बियन ओधार सर से पढ़ा है और बियन ओधार सर के दुवारा लिखा हुआ भाई बहिन के सुब्र प्यार के पर्तिक परब करम परब और उन्होंने जिस परकार से समझाया है उन सभी बातों को ध्यान रखते हुए हम लोग एक कहानी के तोर पर इसे पहले समझ लेते हैं इस करम में क्या है तो पहले हिंदी में बात कर लेते हैं इस करमा परब में क्या है तो यहां पर आपको मिल जाएगा पहले की परब कैसे होता है और यह करमा परब में होता क्या क कि इसका अगर दूसरे खंड को देखेंगे याने की पार्ट तू को देखेंगे तो एक बिवाहित बहन का मन की लालसा क्या होती है इस बारे में यहां पर बात की गई एक बिवाहित बहन जो अपने सस्राल में है वह चाती है कि इस परब में उसका भाई उसको लेने आए और जैसे जैसे समय बित्ता है लेजने आने का समय जो करीब आता है तो उसकी उत्सुकता और जैसे जैसे समय बित्ता है तो उनकी ब्याकूलता दोनों ही चीजों का बहुत ही बेहतरीन धंग से वर्नन किया हैं और इसी बर्नन को आज हम लोग खुर्टा टु हिंदी देखेंगे और पूरे जो करम परब है उस परब में क्या क्या चीजें होती है आप लोग इसे देखेंगे लोग गित में आप लोग का एक टॉपिक है जिसमें नाम है अगर पिछला वीडियो आपने देखा होगा तो उसमें लिखा हुआ था परब टेवार से बढ़ा रौल रहेगा और चुकि यहां पर जो आज हम लोग चर्चा करेंगे इस चर्चा में कुछ लोक गीत भी आपके सामने आएंगे जिसे मैं बताऊंगा और जिसे डिसकस भी करूंगा तो इस टॉपिक को अगर आप सही से कर लेते हैं तो आपके लोग गीत का एक टॉपिक भी साथ में हो जाता है देखे पढ़ाने का हर किसी का तरीका अपना अपना होता है मैं कोशिस करता हूं कि आप लोगों को कम से कम मेहनत में जैदा से जैदा चीजें उपलब्द हो जाएं तो चलते हैं परले खोर्था फिर खोर्था को समझाने के लिए मैं हिंदी लेंग्वेज का परियोग करूंगा और दोनों का आप लोग तालमिल बिठाएंगे चुकि यह निवंद थोड़ा बड़ा है तो कंटिनिवसली भाव से देखेंगे इसकिप करके देखेंगे तो आपके क्वेस्चन छूटेंगे हम लोग यहाँ पर कंप्लिटली आपको पूरे निवंद पर चर्चा कर देते हैं उसके बद अगर पूरा वीडियो देखेंगे तो आपके कहीं से भी प्रश्ण पूछेंगे जाएंगे खोर्टा में तो आपके हल मिल जाएंगे चुकि यह प्रकिर्ति का पूजा है तो प्रकिर्तिक नजरों से हम लोग देखते हैं राखी और भाईया दूज जो परब मनाया जाता है उसी परब का हम लोग बात करते हैं भाई बहन का परब राखी और भाईया दूज जैसन भाई बहन के सुभ प्यार से सारवबार परब प्यार जेह भारतिक संस्कृति के अच्छे संपत है जार्खन छेत्रेक अनुठा और माहन परव करम भाई बहन के सुबप्यार के परतिक परवहके जेतरी राखी और भाई दूज परवे भाई बहिन एक दोसर के मंगल कामना करहत सैतरी करम उत्रवबहिन आपन भाई गुलन के लागिन और करम राजा ते आपन आचरापसार के अगर आप समझ रहे होंगे थोड़ा थोड़ा तो आपको पता चल गया होगा कि जिस परकार से राखी और भाई बहन के प्यार का परतीक है उसी परकार से करम पूजा जो है वह अभी बहन के प्यार का ही परतीक है यहाँ पर भी करम राजा से सभी बहने क्या मांगती है अपनी भाई का सुरच्छा खुशाली ये सब मांगती है बहने अपने भाई के लिए भादो इंजरिया पचेक एका दसीती थी ध्यान रखेंगे करम पूजाक दीन हके इअवसरे पईत भाई आपन बहिन के सुसरायर से नहियर आदर पुर्वक लियाय लाना हत की लेकी ओखिन डंगवा बेटी छववा गुलान तो लगाए करमेतीन मने करम के पुजारिन कहा जा रहा है कि भादो का इंजरिया जो समय होता है इसी समय में जो है इस परब का होना तय होता है और इस दोरान भाई अपनी बहन को उसके सुसराल से अपने घर यानि कि नहियर जो है वहाँ लाने का प्रियास करते हैं और लाने जाते हैं क्यों कि करमा परब का जो फिर लोग विश्वास और मान्यता जूटल है। जेतरी की एक बेटे चरम और करम के शमन्नुवई के परब मानल जाए, तो दोसर बटे करम सुन्दर सुन्दर छववा पूता पाव्यक लागिन मनोती परब है कि एक तरफ एक तरफ यह कहा जाता है कि यह करम और धरम जो है उस दोनों के बीच का कहानी है और दुसरी तरफ यह कहा जाता है करमा परब जो है वह सुन्दर सुन्दर बेटे का कामना के लिए भी करता है सेले करमेतिन आपन पूजाक थारी एगो गोल मटोल पुष्टगर खीरा राखा हत एक गोल मटोल और पुष्टगर खीरा उस थाली में रखता है और कहते हैं कि इसी परकार का मेरा जो है बच्चा भी हो आर करम राजा से कामना करहत की ओकरा सुन्दर सुडोल बेटा मिले आपन कोई प्रियजन के परदेश से घर गुईर आवेक खुसी मनावेक परब भी करम परब हो है कहने का मतलब है बहुत तरह की कहानिया इस करम परब से जुड़ी हुई है पहला कहानी तो भाई बहन का सुबर प्यार का है परतिक दूसरा कहानी क्या है कि इसमें बेटे के लिए जो करमेतिन है वो करम राजा से अपना बरदान मांगती है और उसके बदले में एक सिडोल जो है उसको अपने थाली में रखती है कि उसी खीरा के आदार पर कहता है कि सुडोल बच्चा जो है उसको मिले तीसरा चीज होता है कि कोई भी प्रियजन जो परदे जाता है तो उसको घूरने के लिए भी यह एक परब है करम एक बेटे जुवक जूती लागिन और रस और राग लब और ताल के परभके तो दोसर बटे धान रोपनिक हाइट टूटा काम से फूर्शत पावल किसाने मन ही अखलाक के अभिवेक्ति मिले है यह परब है मतलब कहने का यहां है एक तो यह प्यार का परब्भी है और दूसरा चुकि इस समय यानि कि भादों का इंजोर परब जाने का एक मोका मिलता है चाहे बार-बार जाने मिले या नहीं मिले है यहां पर दो बाते और देख लेंगे कि करम पुजा का जो नियम वह नियम क्या है कहानी तो दो तरह के आप तिन तरह का आप लोगों ने देखा कि यहां पर एक धरम करम का कहानी है एक है कोई भाई अमीर बनके आता है गाउं में उसका भी कहानी है दुसरा है बेटे की आस में कहानी है तिसरा भाई बहन के प्यार का चोंता भाई बहन के प्यार का कहानी है तो कहा जाता है क्या करम पर अब जो है इसमें साथ दिन होता है पा से दूर कोनो नदी नालाक धायरे जाहत और हुआ नहाय छोड़के नहाय धोई के दूग और बहां से नावा पती आए जक्रा के डाला कहल जाहे हुआ से बालू उठाई के ले आहते और बालू बोरल डालाएं धान गेहुं जोन्रा बूठ उरीद कूर्थी गोटा बूइन द बढ़ता है यह सब चीजे का जो बीज है उसको रोपता है जैसे यहाँ पर इमेज में आप देख रहे होंगे यह जो बढ़ता है वही बीज का है ठीक है कि डाला के सेवा बर्दास लागिन तीन या पांच गो टनक करमयतिन जकरा डालाईतिन कहल जाहे बाचल जाहत कि डाला के गावक पाहन और नायतो मुख डालेतिन घरे राखल जाहे परत दिन परतेक दिन वहां रखल जाता है बेरा डूबल कर पाचु गावक आखराए आखरा किसको बोलते यह भी हम लोगों ने चर्चा कर लिया है गावक आखराए डाला के लाइन के करमयतिन गुलिन डाला के चैरो और घेरा बनाएके घूर घूर के नाचह और गीत गावा हतिन और डाला के जगावा हतिन एक रा जावा जगावक कहल जाहे और गीत के जावा जगा गीत कहल जाह है मतलब इस समय एक जगा में सभी यूतियां या महिला है जो कर्मैतिन है वे लोग क्या करते हैं जाते हैं और उस जगा पर सब लोग गीत करते हैं और इसी को लोग जावा गीत या जावा जागा गीत भी कहते है जावावेक जीती है और 4-5 दिन एक पेच्छू डालाई बुनल गोटा अंकूर जाहे और पियर पियर तीन चैर इंच के पोधा बन जाए जैसा कि यहां पर इमेज में हमने दिखाया क्या होता है चार पाई दिन में वह अंकूरित हो जाता है और उसके पीला पीला जैसे पोधा निकलता है पोध उस परकार का पोध निकलता है और इसी पोध को क्या कहा जाता है जावा फूल कहा जाता है आंधार घरे राखल के चलते जावा फूल पियर रंग के हवा है मकिन आरो पियर करेक लागिन करमे तिन ओका हर्दी पानी पटावा हतु जितना पीला होगा उतना ही उसका जावा एट्रेक्टिव लगेगा और माना जाएगा कि उसको उतना ही बढ़िया है इसलिए क कहता है उस पर पीला पानी या हल्दी का पानी इस पर डाल दिया जाता है ताकि वह पीला और दिखें बाला उठावेक दीन से लड़के करम पुजाक दीन तक करम इतिन बड़ी निष्ठा और संजम से रहत इमांजे जरल पोडल तीता आमत मांस मच्री और जुठा भोजन करने का मतलब है कि इस समय लोग बहुत ही नियम कानुन से रहते हैं और इस दोरान क्या क्या नहीं खाता है करमेतिन एकदम संयम से रहता है इस समय मतलब जलाया हुआ या पोड़ाया हुआ या तीता या खठा या मांक्स या मचली या मदीरा इस चीजों का सेवन नहीं करते करम पुजाकदिन, गामेक पहान बहुन जाएके करम गाचक दुगो पुटुस आर शुडोल डाइर के काइट के आना है रहा करमेक दूयो डाइर के एके गाचक हवेक्टा आया जरूरी यहां करम का दो डाली काट के लाया जाता है यह दोनों डाली एक ही पेड़ का होना अविश्यक है अलग-अलग पेड़ का दो डारी नहीं काट के ला सकते है इदूयों डायर के पाहन गामेक बाहिर है राइक छोड़ है जकरा गामेक बेटा चोवा मने करमेतिन के भाई गुला ढोल नगड़ा बजाई के गीते नादे गामेक आखरा लाइन के गाड़ देद उसके बाद क्या करता है उसको जो काट के लाता है वो उसको छोड़ देता है गाउं के बाहर में और जो करमेतिन का जो भाई लोग है वे लोग जाते हैं और उसको धोल नगाडा बजाते हुए उसको लेके आते हैं कहा गाउं का आखडा में और वहां उसको लगा देते हैं गामेक पाहन एकर पेचु हाग पायर के करमेतिन के आखराय आवेक नेवता देदे है और भादो महिनाक अंधरिया रायते गामेक करमेतिन धीवेक दिया जगमा गोईले पुजाक थारी हाथे लेके जखन पांता पांती चले लागा हत तखन इसन बुजा है कि जैसे आकासेक तारी गन आज जारकंडे गामे नाइमगुर फिर रहा लत जब जो पुजारी है मुख पुजारी जिसको बोलते हैं वो जब करमेतिन सब को निमंत्रन दे देता है कि हाँ आप पुजा करने के लिए आईये तो उस दोरान जो वे लोग थाली में दिया जला के लाते हैं तो अंधरिया रात में इस टाइप से दिखता है जैसे की अकास में तारे टिम्टिमा रहे होते हैं उस तरह से उनके हाथों का थाली को दिखता है पूजाक लागिन बासेख टेकी राखल कमल कमूदनी केवडा और कादो फुलेक हुलुक हुलुक सुगंद और करमेतिन के गाच से उठल काचा हर्दिक उब्टन और मेहंदिक मेसर गंद लुह की भदराई बाजासते संगे करे हैं लकमे लकमे चैरी बेठे पतर जाहें यहां पर बड़ा ही सुंदर बर्नन किये हैं वहधार सर ने कि उस समय जो ठाली में जो रहता है सुगंद सुगंदित फूल जो पुजा के लिए आता है उसकी खुसबू अगर बत्ती की खुसबू और साथ साथ में जो करमेतिन लोग अपने सरीर में सुंदर दिखने के लिए जो उब्टन लगाते हैं उसका खुसबू से आसपास्ट का जो बातावरन है वह एकदम महक जाता है चहक जाता है बड़ा ही सुन्दर धंग से इसे प्रस्तुत किया गया है करम पुजा के दोसर दिन धाराए जवाफूल राइक के करमेतिन गुला आपन भाय ठिन जाएक के भायक काने जवाफूल खुसके कहा हत आपन करम महा आम धरम इमंतर के ओखिन पुजाक कई कई बर इस मंत्र को दोराया जाता है मोनेक बहिन गुला कहा है कि हमार जे धरम आर जे कर्टेब्रे उतो करली भायक लागिन करम राजा के सुख संपत मांगली अब तो भायक करमेक उपर निर्भर कर है कि इता पूरा हवे भाय गिला आपन आपन समर्थ से भाय बहिन के या परब करती है वह भगवान से या मनाती है कि जो हमने करम किया है या जो हम कर रहे हैं इस करम का फल मेरे भाई को मिले लेकिन फिर भी करती है कि जैसे हम अपने करम को कर रहे हैं इसी परकार से भाई के लिए भी एक चीज और है कि वो जब तक अपना करम नहीं करेगा तो शिर्फ आशिरवाद के भरोसे में नहीं मिलेगा इसलिए आपन समरत से अगरी बटरी काल जाय जो देता है करमायतिन के खीरा बेटा के करमायतिन के बापे खा है लेकि उँ ओकर नाना लग तक खीरा बेटा करमायतिन के भाई के खाई नाय बने है किले की उतो मामा लगत और जार खंडे तो भैगना मामा क लागिन देवतक जुकुर हो हत इतरी करमेतिन आपन छववा पूता लागिन आपन भाई बाठे ले सुरच्छा के गारंटी करवाई ले हत कहने का मतलब है जो खीरा जो चड़ाय जाता है उस खीरा को भाई नहीं खा सकता है कोन खाएगा तो उसका जो बाबुजी है वो खाएंगे करमेतिन का और यह प्रश्ण पूछा गया था कि जो खीरा जो चड़ाय जाता है वो खीरा कोन खा सकता है यह प्रश्ण पूछा जा चुका है करम परम में इन्पोर्टेंट है जानेंगे और खीरा को आप्श दिया हुआ रहेगा तो आप हमेशा याद रखेंगे कि यह जो है कर्मेतिन का पिता को ही सिर्फ खाने का एलाव है और किसी को नहीं इस परकार से क्या होता मामा के तरफ से सुरच्छा हो जाता है क्योंकि जार मामा खतरनाक हुए हैं मामा सकूनी भी खतरनाक हुए हैं मामा कं यहां पर मिल जाता है उसके बाद किया बोलता है जारखंडिक समाजे परिहास और परिहार जिसको बोलते हैं जोकिंग एंड एवोईडेंस इसका बड़ा ही सुन्दर जो है एक्जामपल है सुब्र प्यार और आलोकिक प्यार से सराबोर करम गीतेक एक धंगा लेता है और भा बहुत ही सुन्दर चित्रन मिलता है गीतों के जरिये करम परब के दुरान गीतों का जो तेवार है लोक गीतों का जो बोल चाल होता है इस बारे में बहुत ही सुन्दर सुन्दर चित्रन क्या गया है चलिए आये देखते हैं कुछ गीतों को जो कि आप लोग का लोग गीत में भी इन्पोर्टेंट हो जाएंगे भादो महिनक पर्ती बहिन आपन नईहर जा है और भायक आश्रा देखे लागहत कि अंगूरी गीने लागहत कि करम परब के दिन नईजिकाई के अनुमान लागहत किस परकार से जो देखता है प्रकिर्ती का जो परिवर्तन उसके आदार पर वो करम परब का इंतिजार करने लगती है गारक भीत्रे गौबरक टीका दान्डी खीच के गिंती करत गौबर का टीका कहने का मतलब है घर के अंदर में वह अलग-अलग जो है कलर का टीका देती है कि आज एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, छे दिन इस परकार से कि कब मेरा भाई आएगा हमको लेने के लिए और कब हम उसके साथ में जाएंगे इसी को बोलते हैं काउंटिंग करना क्योंकि यहाँ पर देखे, यह नहीं बोला जाता है कि बहुत ज़्यज़ा पड़े लिखे लोग है या इस परकार से हैं लेकिन यह लोग अपने तरीके से याद रखते हैं और नाय उम्रल आवेत नदी नाला, टाला टीपे, भौरल आहर पोकर और आकासे मतवार हाथिक गोठ लखे, मनरायल करिया करिया बजरी तो कहिए देह कि भादो कथा अगर इस सबसे भी परे अगर जाएगा तो वहाँ पर देखता है कि इस दोरान नदी पत्थर, नदी नाला सब भरा हुआ है तला पोकर सब भरा हुआ है वो भी नहीं देखता है तो आसमान में जो बादल कारे कारे हैं वो उमर रहे हैं तो इससे भी एहसास होने लगता है और मन में बहुत ही तरह की बात चलने लगता है कि जोदी एहो टाइं कोनों रकम चूक भई जाए तो खेत गोटेक आईरे गोहरे नदी जोरियक कदाई फुटल बोकेक पाइक लखें जख सफेद करम के जख सफेद कांसक फूल करने का सब है कि अगर यह सब भी नहीं दिखता है तो सफेद सफेद जो करम का फूल होता है करम बोल रहे हैं कांसका जो फूल होता है वह तो चारो तरफ है आज देखने को बहुत कम मिलता है वाई लेकिन इस समय का बोले अभी भी गाओं देहात का छेत्र में अगर धनबाद चीज आप इधर उदर खोजेंगे गाओं देहात में तो मिल जाएगा कांस का फूल जो है इस समय बड़ा ही फैला हुआ रहता है और इसको भी देखके तो पहचान जाता है और अपना बाप के नगर के पहुचे जाहे और आपन भाई के आवेक परतिच्छा कर लें इस गौमतिक धारी धारी फूटल कांसी गे ऐसे पढ़ सकते हैं इसको कवीता के भाव में पढ़ेंगे तो अच्छा लगेगा गौमतिक धारी धारी फूटल कांसी गे नुनिके मान नयह चली गेल कांसी फुल फुटी गेल नदी नाला भोरी गेल आस देखी आंखी अट टाए यहां पर इस टैप थे आपको थोड़ा साज समझना होगा काना के तोर पे जानना होगा तब जाके आपको आपको अर इसका भी का गोमतिक धारी-धारी नदी के धारी-धारी फूट गिया है कांसी का फूल नूनिक मन नहियर चली गेल उसका मन जो है तो नहीं अहां है लेकिन मन कहां है तो बाप का घर में मन चला गिया भाई के पास नूनिक मन नहेंचली गेल, कासई फुल फूटी गेल, नदी नाला भोरी गेल, वो लगेल, कासँ का फुल जो है, वो खिल गया है, नदी नाला भगये हैं, आसज़ देखिआक टटाया है, और आश़ देखते मेरा आंख बहुत ही परेशान हो गया है और आज देखते देखते अज़क्या टटाए गिया है कब आएगा क्योंकि भादर तो अब आही गया है यह अपने भाई से कहता है इसी तरज पर कई तरग देखी अलोग गित भी अपके यहां से हो जा रहा है इसलिए इतना ज़्यादा जोर दे रहा हूं मैं आपन भाई एक परतिख्याए बहिन के आएक टटाए जाहे तयो भाई नाई पोहँचे है अरू अनुमाल लगाव है कि भाई के तो माई जुन जुनार पठवज हते लियन करे की मकिन भाई तो एक हके कामकाजी कामनीहार की जानी याद हते ना विश्राइगेल हतक ए भावेक गीत और दे दिया है गोधार सर बड़े ही जवर्चस्त लेखा के खौर्था के और उन्होंने कभीता को और गद को और पद को मिश्रन करके इस टाइप चे आपके सामने रख दिया है कि आपको कहीं भी जाने का जोरत ही नहीं है पूरा रस बरा हुआ है इनके जो लेखनी म बोलते हैं कि यहां पर जो कहते हैं कि भाई तो एक ही है मेरा और भाई के साथ में अगर इस टाइप ते कुछ हुआ होगा कि वो भूल गये कामकाज के चक्कर में क्योंकि एक ही को कमाने वाला है मेरा भाई घर में मा तो बोली होगी लेगिन क्या उसको याद रहा होगा तो उसमें परल भादर मास लाग ले नहेर एक आस मैया कही कही भाईया के पहठाई मेरे भादर कू कल आये प्र से यहां पर गिद्दे दिया है करमायतिन के मने मने सोच है कि भाई तो आवे तो आवे दे हते लियन करें फिर अटक लगाव है कि जानी कौन भाय थे अगर जिसका जैदा भाई है तो जिसका एक भाई है तो महा हो गिया जिसका जायदाए कोन बयाएете कि मज्ञिला दादा कि जानि कि छोटओ भाई आवे पा रहे हैं वह मनमन में भावना ब्यक्त नहीं कर रही है पर मन मन में बहुत चीजे को वह सोच रही है जोदी बढ़का आयते तो किया होगा फटका आयते तो किया थे मजला दादा आयते तो किया थे तो फिर सोचती है उह मने मने सोच रही कि बढ़का दादा और मजला दादा नहीं आएगा नहीं आएता है सेटा बेस की ले की ओकिन दियो तो बड़ो लोग, उलोग दोनों तो बड़ा आदमी हो गिया है, उलोग इससब चीज को नहीं बेलू देता है, इसलिए उलोग नहीं आएगा, लेकिन बड़ो लोग की जाने हमार ससुर घरक लोग ओखनिक मान मरजात बेस्ट से करे पारता की ना पारता, बड़ी अगर चोटा भाई आता है, तो बड़ा अच्छा होगा, क्योंकि उस तो बड़ा अच्छा होगा, ठोड़ा सा कमजोर भी है, और दूसरा बात है कि अगर मेरा सुस्राल वाला अगर नहीं भेजने करेगा, तो रोध दोके वो ले लेगा, ले जाएगा हमको किसी तरह से, लेकिन वो लोग नहीं ले जा पाएगा, बड़का हो भाईया, मती गेले आईहा, कहा पाबब्बा कलपान हो अरे हो हो, मजला हो भाईया मति लेगे आईया कहां पावन बांधल खंसिया हो छटका हो भाईया तुहें चलल आईया कांधी-कांधी महंग भेविदाई हो ये जो गीत है ये गीत में कह रहा है कि बड़ा भाईया तुम मत आना बड़े भाई तुम मत आना कहां पाएंगे पान और जर्दा बोलते हैं मजला भाई तुम मत आना कहां पाएंगे हम खसिया जो तुम को खिलाएंगे छोटका भाईया तुम ही चले आना रो के हस के जैसे भी हो मेरा बिदाई करा लेना भावुक कर देने वाला लेख है और भावुक कर देने वाला कहानी भावनावों से सराबार है मकिन एतना दिन जब ओकर भाई लियन करें नाई पहुँच लग तो करमाइतिन के मन नहीं हर जायक लागिन हुचेक जात इतना दिन होने के बाद भी अगर नहीं पहुँचा तो उसका लालसा और बढ़ जाता है और ओकर मने एतना बढ़ जा है कि डारे बाटे जवईया राही गिला कि देख ओकरा बुझाय लाग है कि जैसे ओकर भाई ये आये रहा है कोई भी राही राता है तो उसको लगने लगता है कि उसका भाई आ रहा है और भीड में से किसी को भी देखने पर वह पूच बैठता है या पूच बैठती है कि कौन आया है कोई ना उतो हमार सहोदर पिठिया छोटा भाई ऐरहल है देखा देखा ठीक से चीना तो छोटा भाई सिर्फ कल्पना मात्र कर रही है पूछ रही है किसी से पूछ रही है कि कौन है देखो तो क्या वो तुमारा भैसुर लग रहा है या तुमारा ससूर लग रहा है या मेरा छोटा भाई है कौन आ रहा है इस बरकार से कल्पना मात्र से ही वू दोड के अगवानी करने लग जाता है पोखरिय के भीडिय कौन रोग आवे चिन ही दि है लागए सवीर नहीं लागए भैशूर चिन ही दि है लागे सहोदर भाई हो चिन ही दि है करने का मतलब है कि वह वह सवीर है ससूर है यह कोन है थोड़ा सा पहचान दो हम दूर से देख नहीं पा रहे हैं। लग रहा आये कि तलाब जो पोकरिया है उसके किनारे से वो आ रहा है है। उसको पहचान दो, कौन है? फिर वो कटी ठटक है के थाट भर जाही और आपन घारक दसा देखके सोच है की कहीं जे बैठ वी आपन भाय के खाटी बैठ वी कि माची बैठ वी? बहुत सोच है. बहुत पर्तीक हैं इसमें और बहुत सारी चीजे हैं बोलता है खाची, माची मे करने का मतलब है खाची और माची में जो है वह भैसुर बैठेगा और हम अपने भाई के लिए सोना के पलकिया में उसको बैठाएंगे का के देबई खटिया का के देबई मचिया का के देबई सोने के पलकिया हो ससुर के देबई खटिया भैसुर के देबई मचिया और सहोदर के सोना के पलकिया हो निया पर गजब गपर हाए सब अनुमान टाई टाई गलत सब अनुमान गलत हो गिया और राह देखते रह गई और सोच में पड़ गई कि अभी तक मेरा भाई क्यों नहीं आया इतना सोचने के बाद सोच रही है कि अभी तक मेरा भाई क्यों नहीं आया ओकर भाई तो रहे नाई करमेतिन फिन स्वचविक आखिर ओकर भाई की ले नाई एलग एकन तक लियन करे ले अब मन जो है ब्याकुल होने लगा कि क्यों उसका भाई अभी तक नहीं आया लेने के लिए अब मन ब्याकुल हो रहा है कि अभी तक नहीं आया उरकम रकम के अटक लगवा ही हमर छोट भाइत गरिब लोग की जाने कोनो संदेश तंदेश जुटवे पारल हवत की नाय की जाने सहले उस संकोचे की बसे नाय आईल रहे यतना महंगी बेसाई कीनो पार्तक भला से संकोचे नाय आईल रहल ना हमरा कुछ चाही ना तो पंजनी चाही ना खोना ना चांदी ना लुगा फाटा बस शिरिफ चैल आये हमर भाई तो इक उठहिए आई है मकन आई है जरूर कटिको देरी ना करी है कटीको ना सुस्तै है संकोच ना करी है फिर बहनमन मन में बोल रहा है कि देर हो रहा है अब तक तो आजाना चाहिए क्यों नहीं आया फिर सो तो रहा होगा कि क्या लेके जाएंगे क्या देंगे हम अपने बहन को इस कारण से नहीं नहीं कुछ नहीं चाहिए तुम सिर्फ आजाओ तुम सिर्फ आजाओ और जो भी है उसको हमको कुछ नहीं चाहिए भाईया हो भाई सबो ना करी हैं नाला नी है पैंजरिया संदेश नाही हमें मांग ही सोनारे चंदिया कूल आई हैं दीदी के देश भाईया हो सा वेरे महंगा बेल एक तीला सोनवा महंगा मेल नाही है पैंजरिया संदेश पंजरिया संदेश बोलता है मतलब मीठा काही नम है कि अगर नहीं खरीद सकते हो तो मत खरीदो लेकिन तुम आ जाओ फिर भी उसका मन जो है नहीं मानता है और फिर आगे बोलती है चाहे जे भी बोजो रहे आकिर करमेतिन के भाई नहीं आये पार तक लियन करे नदी नाला थिराई गेल आहार पोकर धिरे घुम गेल बोके पाइक लखे जे चरक कांस फुल जहर जाहे मनेक भादोक सोब चिना मुंदा मेटाई जाहे सिराई जाहे करमेतिन के बाचल कुचल आसरा तुट जाहे और उदुखे ब्याकुल है जाही और आयक के डर डर लोर बोहे लागे कहने का मतलब यहां पर है कि धीरे धीर समय बीट जाता है और भाई उसका लेने के लिए नहीं आ पाता है उसका आखों में आशु सूखने लगता है जैसे कि पोखरिया का अब जो पानी है वो थोड़ा सा सांत हो जाता है नदी का बहाव कम हो जाता है कांस का जो फूल है व उसको मन मन में रोना आने लगता है कि हमारा भाई नहीं आया अगर आप लोगों ने पूरा वीडियो को अगर देख लिया है तो आप लोगों को किसी भी तरह का इस ते सम्मंधित कोई भी प्रस्ण जो आएगा वह आप लोग आसानी से हल कर पाईएगा आज का सेशन कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताईएगा और दोस्तों के साथ सेर किजिएगा क्योंकि जैसे ही वेकेंसी जैसे सीजियल का इंतजार कर रहा हूं और जैसे सीजियल की वेकेंसी जैसे ही आप लोगों के सामने आज आएगी यहाँ पर लाइव क्लासेस मैं स् लोग का उस दोरान आप लोग की complete syllabus आप लोग के हाथ में होगी किसी भी परकार का कहीं पर भी कोई फी नहीं है कहीं भी आप लोग को जाने की जुरुत नहीं है आप लोग का या एक समाजिक कार्जी करम के तहरा है और समाई से जो हमने सीखा है उसी को आपको देने का काम कर धन्यबाद किसी का कोई एहसान नहीं है किसी पर मैं एहसान नहीं कर रहा हूँ जोहार जारकंडी